हलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल कैसे हैं आप लोग आप अच्छे होंगे और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं होमेट एक काड़ा की रेसिपी जो ये बच्चों को बुड़ों को बड़ों को सर्दियों से बचाएगा और सर्दियां जा रही हैं आती सर्दी और बच्चों को बड़ों को बहुत जल्दी लग जाती है इससे निमोनिया भी बन जाता है बच्चों को तो चलिए रेसेपी स्टार्ट करते हैं तो यहां पे एक बर्तन रगतेंगी जिसमें आप चायवाय बनाते हैं वो छोटी बगोनी या कोई पतीला वगरा गैस पे रगतें और गैस को ओन कर दें और उसमें डालें एक कप पानी और पानी को हमें गरम करना है और जब पानी अच्छा गरम हो जाएगा फिर हम इसमें एड करेंगे लॉंग तो यहां पे हमें देख सकते हैं कि पानी अच्छा बॉयल हो गया है अब हम इसमें लॉंग एड कर देंगे छैसे साथ लॉंग एड करेंगे इसमें कि और यह काफी आजी से किचिन में मिल जाती है और काफी असरदार होती है कफ के लिए S unfold के लिए something काफी effective होती है और बहुत जल्दी असर करती है तो इस को हमने पानी में डाल दिया है और इसको लॉंग पानी में डालने के बाद हम अच्छे से उबाल लेंगे और हमें इसको इतना उबालना है कि एक कप पानी लिया था तो उसके कॉंटिटी हाफ रह जाए यानि की आदा कप रह जाए इतना हमें इसको बॉयल करना है तो आप देख सकते हैं यहां पे पानी बॉयल होना स्टार्ट हो गया है और यह आप देख सकते हैं हलका सा कलर भी चेंज हो रहा है क्योंकि जो लॉंग जब हम पानी में डालते हैं तो वह हलका सा कलर चेंज होता है बहुत ज्यादा कलर नहीं इसमें से निकलता है हलका सा ही कलर चेंज होता है तो लॉंग का जो सारा अक्र होगा अक्र बोलते हैं तो वह सार और यह वाली जो काड़ा है यह आप एक ही एक या दो से जो हम इसमें दो ही चीज़े यूज़ करने वाले हैं एक तो लॉंग और दूसरा में आगे आपको बताऊंगी इसमें और क्या यूज़ करना है और जो घर पे आसानी से ही मिल जाएंगे तो यहाँ पे मैंने गैस बंद कर दी है और अब इसको हम चान लेंगे एक कप में और इसमें स्टील का बतन यह लेना है काच का बतन या कप अगेर आप चीनी मिट्टी का ले सकते हैं तो इसको यहाँ पे मैं चान के ले रही हूँ जो बड़ी बड़ी लॉंग है उसको निका और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे क्योंकि अभी बहुत ज्यादा गरम है और फिर इसमें मिलाएंगे हम एक चमच शहद तो यहां पे मैं एक चमच भरके शहद डाल रही हूं और शहद को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें और शहद को हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है और शहद भी काफी एफेक्टिव रहता है कफ के लिए खांसी के लिए सर्दी के लिए यह जो काड़ा है इससे आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा और जो स्टूडेंट होते हैं उनको भी यह आराम से बना सकते हैं क्योंक बनके हो गया है तैयार तो हमने आप देख सकते हैं एक कप पानी लिया था तो आदा कप रह गया है यहां पे तो यह हमें किस तरीके से लेना है तो जो बड़े लोग हैं वो इस काड़े को दिन में तीन बार ले सुबह दुफेर और रात को सोते टाइम तो बहुत जल्दी आराम मेलेगा खासी में कफ में और बहुत जब आप इसको पी तो गुनगुना ही पी तो काफी आराम मेलेगा और जब आप बच्चों को दें तो बच्चों को आप दो दो चमच दें दिन में तीन से चार बार तो उससे उनको बहुत अच्छे से आराम मेलेगा और बच्च मुझ में दवा सकते हैं और थोड़ा सा क्रश करके और उसको धीरे धीरे चूशते रहे उससे भी काफी खाजी में आराम मिलेगा अगर रहे